Yo what's up guys, welcome back to the quick support YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने चैनल के लिए professional banner kaise bana सकते हो, चाहे वो गेमिंग का चैनल हो, चाहे वो फूड का चैनल हो, चाहे वो टेक्निकल चैनल हो। आप सभी को पता है कि आपको banner बनाने के लिए अलग अलग एप्लीकेशन का यूज करना पड़ता है, जिससे कि आपका banner बिल्कुल परफेक्ट नहीं बन पाता। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बता दूंगा जिससे कि आप सिर्फ वन क्लिक में अच्छा और professional banner बना पाओगे। तो सबसे पहले आपको जाना है अपने क्रोम ब्राउजर में और वहां पे आपको सर्च करना है पोस्टर माई वॉल। तो जैसे ये वेबसाइट ओपन हो जाती है, इसमें आपको जो है banner, लोगो और यहाँ तक कि आप थंबनेल भी क्रिएट कर पाओगे। सो मैंने यहाँ पे पोस्टर माई वॉल की वेबसाइट खोल ली, आप देख सकते हो कुछ इस तरह की वेबसाइट आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ऊपर सर्च बार देखने को मिल जाती है। तो सिंपली अगर आपका चैनल किसी भी कैटेगरी से रिलेटेड हो तो यहाँ पे आपको सर्च करना है सिंपली वो कैटेगरी एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे डिजाइन देखने को मिल जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे गेमिंग art लिख के सर्च कर दिया है, तो आप लोग देख पाओगे कि इसमें बहुत अच्छे अच्छे गेमिंग art आपको देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप इजीली कस्टमाइज कर सकते हो एंड अपने चैनल के लिए एक professional banner बना सकते हो। और मैं आपको बता दूं कि इस वेबसाइट की मदद से आप एक जो जैसे आप लाइव स्ट्रीम करते हो उसमें एक इंट्रो जैसी आती है वो भी क्रिएट कर पाओगे। सिंपली मैं किसी भी इस पे एडिट पे ओके कर लेता हूँ। जैसे हम देखते हैं किसी banner पे हमने क्लिक किया एंड उसका कस्टमाइज टेम्पलेट पे हमने क्लिक किया एंड यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ी सी प्रोसेसिंग होती है और उसके बाद सारा इनका एडिट मेन्यू खुल के सामने आ जाता है। मैं ये आपको पीसी से करके बता रहा हूँ, यहाँ पे आप अपने मोबाइल फोन से भी इसको चला सकते हो। सिंपली आपको अपने मोबाइल फोन के क्रोम ब्राउजर में जाना है एंड वहां पे जाके आप उसको एडिट कर पाओगे, ठीक है। तो सिंपली हम यहाँ पे देख लिए, जैसे इसको चैनल को नेम को एडिट करना है, यहाँ पे लिखा हुआ चैनल नेम, सिंपली हम डबल टैप कर लेते हैं और यहाँ पे देखो बैकग्राउंड पे दबाया तो यहाँ पे ये कट गया। जो भी आपका चैनल है उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे लिख देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ आर्ट गेमिंग, मेरा चैनल है नहीं गेमिंग का, इसलिए तो मैं यहाँ पे आर्ट गेमिंग लिख रहा हूँ, ठीक है। तो सिंपली आप यहाँ से इसको एडिट कर पाओगे जैसे भी यहाँ पे लिखना हो अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप गेमिंग से रिलेटेड जो भी art बनाना चाहते हो यहाँ पे देख सकते हो इंस्टाग्राम का आया हुआ है। सिंपली आपको डबल टैप करना है एंड इसको एडिट कर सकते हो। जो भी आपने यहाँ पे आपका गेमिंग का वो होगा इंस्टाग्राम का यूजर नेम, सिंपली आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख पाओगे सब्सक्राइब का बटन भी है, तो सिंपली आप इसको एडिट भी कर सकते हो। साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे रिप्लेस का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे आप रिप्लेस भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको फोटो का ऑप्शन मिल जाता है, एलिमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टेक्स्ट का मिल जाता है, मीडिया, लेआउट, बैकग्राउंड। आप मतलब पूरी इस फुल फुल्ली टेम्पलेट को कस्टमाइज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पे सारा यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे डिलीट करना हो किसी चीज को तो यहाँ पे सिंपली हमने क्लिक किया उस चीज पे, जैसे मैंने subscribe button पे क्लिक किया यहाँ पे सिंपली डिलीट, तो आप देख सकते हैं यहाँ से डिलीट हो चुका है वो। तो ऐसा होता है अगर आपने गलती से यहाँ पे डिलीट कर दिया तो सिंपली आपको इस पे करना है, मतलब यंडो का बटन होता है, इस पे क्लिक करना है एंड फाइल वापस से आ जाएगी। उस तरह से आप यहाँ पे ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो, कॉन्ट्रास्ट को कंट्रोल कर सकते हो, सैचुरेशन को कंट्रोल कर पाओगे, हर एक चीज को आप यहाँ पे कस्टमाइज कर पाओगे। एंड यहाँ से अगर डाउनलोड करना हो आप तो डाउनलोड भी बड़ा इजीली कर सकते हो, वो भी फ्री में। एंड यहाँ पे इनका अपग्रेड वर्जन भी है, सिंपली अपग्रेड पे जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे कुछ इनके पेड प्लान होंगे, सो आप ले सकते हो अगर आपको ज्यादा ही जरूरी है तो।
अदरवाइज ज्यादातर काम आपके ऐसे ही हो जाते हैं फ्री में ही। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने आर्ट गेमिंग लिख दिया। यहाँ पे अपने जो भी आपका इंस्टाग्राम का होगा यूजर नेम, फेसबुक का यूजर नेम होगा, ट्विटर का यूजर नेम होगा, आप रिप्लेस भी कर लोगे। जैसे इस पे क्लिक करना है एंड सिंपली आपको रिप्लेस पे क्लिक कर देना है, या तो आपको रिमूव पे क्लिक कर देना है, मास्क पे क्लिक कर देना, क्रॉप वगैरह यहाँ से सब कुछ आप कर पाओगे। ये इनका एडिट मेन्यू है। तो ये एप्लीकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हो। आपको बता दूं जैसे आपका banner बन के तैयार हो जाता है, सिंपली आपको डाउनलोड के बटन पे क्लिक करना है। थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो डाउनलोड मेन्यू ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको देखने को मिलता है बेसिक इमेज, जो कि फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हाई क्वालिटी इमेज, जिससे कि आपको दो डॉलर पे करने पड़ेंगे। तो सिंपली हम फ्री पे क्लिक कर लेते हैं, सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको इसकी क्वालिटी भी बता देता हूँ कि ये इनकी क्वालिटी कैसी देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी वाटरमार्क नहीं आया और क्वालिटी एकदम बहुत ही अच्छी है। तो मतलब आपको यहाँ पे professional banner मिल जाएगा, वो भी एच डी क्वालिटी में। ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे एप्लीकेशन का यूज करना पड़ेगा किसी भी थर्ड पार्टी का, या आप बना रहे हो या कुछ भी है। आपको पता है साइज वगैरह का मैटर ज्यादा रहता है banner में, लेकिन इसमें आपको कोई भी देखने को इशू नहीं मिलेगा। आपके banner के साइज के मुताबिक ही ये एप्लीकेशन काम करती है। अगर मान लीजिए कि आपको यहाँ पे थंबनेल क्रिएट करना है, तो जैसे मैं यहाँ पे बैक कर लेते हैं, ठीक है, पहले तो। और यहाँ पे जैसे हमने ऊपर लिखा था गेमिंग art, सिंपली आपको यहाँ पे गेमिंग थंबनेल सर्च कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे थंबनेल लिख के डाल देता हूँ तो यहाँ पे देखते हैं कि थंबनेल आते हैं कि नहीं आते। तो सिंपली आप देख पाओगे यहाँ पे थंबनेल भी बन के आ चुके हैं बहुत सारे। ये थंबनेल भी यहाँ पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे यार इन थंबनेल को भी आप एडिट कर लोगे, फुल्ली कस्टमाइज है ये भी। एंड यहाँ पे देख सकते हो ये जो बनता है ना आपका जो लाइव एनिमेशन आता है, यहाँ से ये वीडियो का ऑप्शन सिंबल देखने को मिल जाता है। तो इस तरह से आप इसको भी बना सकते हो यहाँ पे, जैसे कि ये रहा, इसको सिंपली एडिट करना है आपको एंड सिंपली कस्टमाइज टेम्पलेट पे क्लिक करना, इस तरह का आप बना सकते हो, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन फुल्ली इस तरीके से वर्क करती है एंड फ्री में आप इसमें काम कर पाओगे। तो I hope यार वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक मार देना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से मार देना। इस चैनल पर आपको ऐसे ही वीडियो देखने को मिलती रहती है। So thank you so much for watching this video.